कि कर अफ नुक darum नाफ सबीक्त्रीय हमारे य्यूटूब चैनल में स्वागति हैं मिलस्च व्यूडिय में पड़ा था वह हमने कान्वेक सैट की डफिनेशन पड़ ले कंद्ध कॉन्वेक सैट की डैफिनेशन पड़ चुके हैं और कॉन्वेक्स सेट किसे कहते हैं हम यह पढ़ चुके हैं उसके जिमेटिकली किस तरह से हम किसी सेट को सो करते हैं कि यह सेट जो है वह कॉन्वेक्स सेट है या नहीं और उसके बाद मैथमेटिकली भी हमने पढ़ लिया था कि किसी सेट को हम सो कैसे करेंगे कि यह मैथमेटिकल करके उसको mathematical solution कर गए कि यह set है जो convex है या नहीं और हम उस वीडियो में एक example कर रहे थे जिसमें हमारा वीडियो cancel हो गया था वीडियो बंद हो गया था बीच में से तो अब हम यह second वीडियो में उसका solution कर रहे हैं हमारे पास question था so that set कुछ set है s वरावर x1 x2 जहां पर a x1 plus b x2 equal to c यहनी एक set है s यह convex है हमें यह so करना यह set जो है वह convex set है तो फिर इसको so करने के लिए हमने solution में क्या मान लिया थे हमने दो points मान लिये थे x and y दो points ले लिये थे जिनके x जो point था वो था हमारे पास a1 a2 और y जो point था वो था हमारे पास b1 b2 और दोनों point को हमने लिया है s का तो यह अगर s के point है तो s के point होने यह condition में हमारे पास यह condition को satisfy करेंगे यानि कि हमारे पास यह हो जाएगा A1 plus A2 for B A2 equal to C यह इसको equation number 1 दे दिया और साथ में यह point भी इस condition को satisfy करेगा तो यह हो जाएगा हमारे पास A B1 plus B B2 equal to C यह हमारे पास equation 2 दे दिया अब हमें सो करना है कि lambda X1 plus 1 minus lambda X2 belongs to S अब पास यह सो करना के लिए हमें क्या important है हमारे पास कि अगर हमें यह सो करना है तो जहाँ पर lambda है वो है 0 से 1 के बीच में है तो फिर इस condition में हमारे पास पहले X1 और X2 के value put करने होंगे तो लेली हमने lambda और X1 के हमारे पास A1 A2 तो A1 A2 plus 1 minus lambda और यह है B1 B2 अब इसको हम अगर equal to C इन दोनों points को हम S में set प्रूब करने के लिए क्या करेंगे कि यह दोनों का यह सम है वो CA के बराबर आए अगर इसके कोला ज्यादा है तो हम कह देंगे कि जो set यह जो है lambda X1 plus 1 minus lambda X2 हर lambda की value के लिए set S में है तो फिरस यहां से हमने ले लिए इसको हमने क्या तो यह हो गए lambda A1 और lambda A2 plus 1 minus lambda A1 sorry B1 and 1 minus lambda B2 यह हो गए हमारे पास अफिरस दो यहां से हमके partition sum कर रहे हैं तो sum करने पर हमारे पास X वाले का X के साथ add हो जाए तो यह हो जाएगा lambda A1 plus 1 minus lambda B1 और second हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे पास lambda A2 plus 1 minus lambda B2 अफिरस यह हो गया अफिरस यह हमारे पास set यह जो point है अगर यह seem होंगे तो उस condition में हमारे पास यह बाले A और lambda A1 plus 1 minus lambda B1 plus B और X2 के जगे यह lambda A2 plus 1 minus lambda B2 अब इसका कुल्म C के बराबर लाना है यह C के बराबर कैसे आएगा अब यह solve करते हैं फिरस यहां से हम देखते हैं यह हो गया हमारे पास A lambda A1 plus A1 minus lambda B1 plus B lambda A2 plus 1 minus lambda B यहां पर और B2 यह हो गया हमारे पास अब फिरस हम लेम्डा कॉम्मल ले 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 हमारे पास बच गया है a b1 plus b b2 यह हो गया अफिरस a a1 plus b a2 यह जो value है वो हमारे पास equation 1 equation 1 क्या है हमारे पास a a1 plus b a2 यहां पर हमारे पास यह है तो यह हो गया lambda c plus इस तरह से यहां पर देखें तो a b1 plus b b2 तो a b1 plus b b2 यहां 1 माइनस lambda c अब c यहां से common ले लिया तो यह हो गया हमारे पास lambda plus 1 minus lambda तो equal to c तो फिरस यह point भी हमारे पास यहां से हम कह देंगे कि lambda x1 plus 1 sorry lambda x plus 1 minus lambda y also belongs to s तो यह इंप्लाई करा है s is a convex set है यह हो गया friends हमारे पास कि जो set s जो है वो convex set है अब friends कुछ important theorem हम इसमर पढ़ेंगे इस important theorem के लिए मैं next video बनाऊंगा क्योंकि वो theorem मैं next video में शुरू से start करूंगा अगर आपको कोई problem हो कोई समझ में नहीं आया कोई topic है तो आप मुझे contact कर सकते हो हो मेरा नंबर है वह है 9460689761 यह मेरा वाट्सअप नंबर है यहां पर वाट्सअप भी करना है कॉल नहीं करना यहां फिर मुझे मेल कर सकते हो है यहां पर भी आप मुझे मेसेज कर सकते हो मैं फिर आपको उसका रेपलाई करते हूंगा थैंक्यू फ्रेंड्स